स्वाल दोस अबलग जैसे हो आसा गरता हूं ठीकोस तो आज की सिन्या वीडियो में मैं आप लोगो को सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का ओरेंच एंड टील फोटो रिडिंग ठीक है मतलब ओरेंच एंड टील कलार ग्रेडिंग तो ये वाला फोटो में इस्टाक एंदा डाल ये वाला कलार टोन सच में यार बहुत यूनिक लगता है और दिखने में भी अच्छा लगता है ठीक है पूरा एकदम कूल टोन है भाई तो ये वाला वीडियो आप लोगोंने मांगा था तो भाई हाजिर है वीडियो तो इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूं कि भाई म देखने के लिए तो चले एक वीडियो को स्ट्राट कर लेते हैं तो गाइज है आप जैसे कि देख सकते हो ये वाला पिक्चर तो इसी वहले पिक्चर के ऊपर में आप लोगों को औरेंच एंड टील टील या औरेंज जो भी बोलो एक ही चीज़ है तो करके दिखाऊंगा आप लोग किस तरिके से कर सकते हो बहुती आसानी से ठेक है तो सिंपली इस पिक्चर को में यहाँ पर सेर बट्र प्रेट प्लिक कर के सिंपली है पर लेकर चला जाओँगा लाइट रूम के अंदर ठीक तो आप लोगों को मैं पहले बात बताद देता हूँ यहां पर गया हूं यहां पर देख सेक्टों फेस यहां पर मैं स्मूध करकर रहा हूं पहले से ठीक है क्योंकि यहां पर इस वीडियो के अंदर आगर मैं आप लोगो दिखना जाओंगा कि फेसे स्मूध कैसे करते हैं तो जिन लोग को नहीं आता है कि फेसे स्मूध कैसे करते हैं तो उस व क्योंकि लाइटरूम के निदर अगर अगर आप लोग मेस्टूल समझ नहीं पाऊगी तो यई रिडिंग भी नहीं कर पाऊगी तो मिश्टूल के उपर भी अलग्सा यहां पर लोके सनप आप लोग का लाइट के मतलब आपका प्रिक्चर को उपर लाइट अलग होगा तो आपने मुताविकंद से यां पर रखना है जितना मेरा कुछ इतना कर लिया हουμε देख सकतो गाईस and I आपर आजाओं को औरेंज कलर में आप लोगो दिखा तो वीफिर वाला फेस के साथ देख सकतो गाइस और अभी देख सकतो ठीक है यहाँ पर मैं लगबग रखूंगा यहाँ पर 25 या 26 ठीक है तो आप लोगो इस तरीके से फेस को पहले यहाँ पर वाइट कर लेना है उसके बाद आता है आप बैग्राउंड का काम ठीक आप लोगो यह दो चीज मतलब यह रेड और और ओरेंज से आप लोगो का फेस का कलर इसके बाद आप लोगों को ब्लाग्राउंड में आना है तो ब्लिखराँन क्या करूंगा यहाँ पर ओरेंज होने है आचुका है आप लोग थोड़ा सा चाहे तो आप लोग से चुरेशन कम रख्स रखते हो आप लोग को अगर उतना कलरफुल अच्छा नहीं लगता है लेकिन है पर मैं पूरा 100 रख रहा हूं ठीक है अब आ जाओंगा यहां पर यहां पर मुझे ज्यादा करने की जुरूरत नहीं है फिर भी आप थोड़ा सा कर लेता हूं माइनस कर देता हूं यहां पर रखना है 8 या 6 ठीक है तो और यहां पर आप लोगों को टींट जो है टींट को भी माइनस कर देना है यहां पर लगभग 12 ठीक है तो यह भी कर लिया हूं और आप लोगों को यहां पर अब क्या करना है यहां पर जो भी कुछ काम है अप लोगों कर लेना है यह मतलब जो सिमिलर या मैनस 30 या 31 यूज कर रहा हूं धिक कर रहा हूं यापर और राउंड सको यहां पर हंडेड कर दूंगा और फिदर को भी हंडर कर दूंगा और यहाँ पर यहां पर इस टूल पर आजाओंगा और contrast कम कर दूँगा, तो देख सेक तो सब कुछ complete हो गए, अब लाना है आप लोगो औरेंज कलर, ठीक है, तो simply क्या करना है, आप लोगो जाना है यहाँ पर, ठीक कलर फिल्टर पर यहाँ पर, और आप लोगो यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर मिलता है artistic zero three, तो इसक यह 100 यह अच्छा लग रहा है, तो आप लोगो को क्या करना है, sky में यहाँ पर till वाला जो tone है, आप डालने के लिए आप लोगो simply है, आपर selective tool है, उसको उपर click कर दाना है, simply, and यहाँ पर plus का icon के उपर click करना है, और जो लाड़ वाला tool से इसको select कर दाना है, ठीक है, और select कर भी रहनेके बाद, आप लोगो simply उपर के तरह, उपर से कुछ नीचे के तरप, कुछ इस तरीके सा आप लोगो पकर कर के ले कर आना है, जितना दूर तक आप लोगो का sky है, इतना दूर तक ठीक है, अगर आप लोगो को picture में sky नहीं है, तो करने के कोई जोरृती नहीं है, तो कुछ इतना दूर तक कर लूँगा और आ जाओंगा यहाँ पर कलार टूल पर और यहाँ पर भी वह भी टील होगा है ठीक है तो उसको यहाँ पर मतलब वहाँ पर कलार नहीं चाहिए तो सिंपली क्या करूंगा यहाँ पर आप लोगो को पकर कर रहे तो चोड़ दोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से जहाँ पर मुझे कलार नहीं चाहिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से इरिज कर दूँगा ठीक है तो कुछ इस तरीके से आप लोगों को भी यहाँ पर इरिज कर देना है जहाँ पर आप लोगों को कलार नहीं चाहिए तो और उसके बाद यहाँ पर मैं कर दूँगा डन और डन करने के बाद यहाँ पर अब क्या दिक्कत आता है कि फेस के उपर आप लोग कमेंड करते हो क कि बाई फेस के ओपर कलर आयता है जैसे कि देख सेक्तों यहां पर भी मेरा बहुत ज्यादा कलर आचुका है, यह पर ओर्रइज का, तो यहांपर स्पिल में क्या करूँंगा, यहांपर जाओंगा, कलाल बला जायओंगा, यहांपर मिक्स्टूल, तो और इन लगाव में और अभी जो कलर है उसका अगर कम करने जाओगी तो अच्छा नहीं लगा क्योंकि जो पूरा बैक्राउंड है देख सकतो गाइज यहाँ पर ओरेंज कलर में रिटिंग है तो थोड़ा सा हलका सा फेस के उपर ओरेंज कलर रहेगा तो यहाँ पर और और रियलिस्टिक लुक अगर जादा कम कर दोगे तो यह तो आप लोगों कुछ इस तरीके साई करना है अड़ विडियोस देखने के लिए और हाँ गाइस यह व्योग भी टील और और इंग कर पाई तो चलिए गयाज मिलते हैं नेक ट्वियों में तब तक के लिए बाई-बाई-अपना ख्याल र